ये गाड़ी है Bajaj Pulsar N S four hundred Z. इसे बजाज ने अभी अभी लॉन्च किया है दो दिन पहले। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को इस गाड़ी के विषय में पूरी जानकारी देने वाला हूँ कि इस गाड़ी का प्राइस कितना है, माइलेज कितना है, top speed कितनी है, कितने सीसी का इंजन लगा हुआ है, किसको ये गाड़ी खरीदनी चाहिए, किसको नहीं खरीदनी चाहिए, सब कुछ बताने वाला हूँ इस वीडियो में। बजाज ने इस गाड़ी को चार कलर ऑप्शंस के साथ लॉन्च किया है। ये जो सामने आप कलर देख रहे हैं, ये ब्लैक है, ये ग्रे है, ये रेड कलर है और चौथा कलर है ये व्हाइट कलर जो आपकी स्क्रीन पे है। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस गाड़ी के फ्रंट लुक की। तो इस गाड़ी का जो फ्रंट लुक है कुछ इस तरीके का दिखाई देता है। सबसे पहले इंडिकेटर मिल जाते हैं आपको एलईडी में चारों, दोनों तरफ डीआरएल्स मिल जाते हैं और कुछ इस तरीके का लुक आपको नजर आता है। एक बार हेडलाइट ऑन करके दिखा देता हूँ। एलईडी प्रोजेक्टर मिल जाता है। ऑन होने के बाद कुछ इस तरीके की आपको दिखाई देती है। इसका थ्रो काफ़ी बेहतर है। आप लोग कमेंट करके बताइए कि ये लुक आपको कैसा लग रहा है। इसके बाद आते हैं थोड़ा सा आगे की तरफ, तो फ्रंट में आपको बॉडी कलर में मडगार्ड देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको कार्बन फिनिश देखने को मिल जाएगा। सेफ्टी के लिए डुअल चैनल एबीएस दिया गया है। यहाँ पर आप ब्रांडिंग देख सकते हैं। फ्रंट में 320 mm का बड़ा सा डिस्क देखने को मिल जाएगा। डुअल चैनल एबीएस के साथ आती है। क्रेमिका के आपको ब्रेक कैलिपर देखने को मिल जाएंगे। फ्रंट में upside down suspension golden colour में देखने को मिल जाता है। बात करें फ्रंट टायर साइज की तो 110 बाई 70 17 इंच का फ्रंट में ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाएगा। आते हैं रियर प्रोफाइल की तरफ, तो यहाँ पर आपको रियर में 230 mm का डिस्क देखने को मिल जाएगा। डुअल चैनल एबीएस के साथ आती है ये गाड़ी और क्रेमिका के ही ब्रेक्स कैलिपर मिल जाते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके बाद बात करें रियर टायर साइज की, 140 बाई 70 17 इंच का आपको यहाँ पर रेडियल टायर देखने को मिल जाएगा। काफ़ी वाइड है ये। रियर में मोनोशॉक सस्पेंशन दिया गया है, इसे अपने हिसाब से एडजस्ट भी कर सकते हैं। पैसेंजर फुटरेस्ट यहाँ पर मिल जाएगा। इसके बाद बात करते हैं इस गाड़ी के एग्जॉस्ट पाइप की, तो यहाँ पर आपको अंडर बेली एग्जॉस्ट दिया गया है, कुछ इस तरीके का है। एक बार मैं आपको इस गाड़ी का साउंड सुना देता हूँ। फ्यूल टैंक में पल्सर का थ्री डी लोगो देखने को मिल जाएगा, एनएस की ब्रांडिंग मिल जाती है। इसके बाद आते हैं मीटर कंसोल के नीचे, तो यहाँ पर आपको यूएसबी चार्जिंग पोर्ट दिया गया है, इससे अपने गैजेट्स चार्ज कर सकते हैं। बात करें मीटर कंसोल की, तो यहाँ पर आपको फुल्ली कलर्ड डिस्प्ले मिलने वाला है। काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली है यहाँ पर। यहाँ पर फ्यूल बताएगा, इसके ऊपर आरपीएम मीटर बताएगा, यहाँ पर टाइम बताएगा, स्टैंड कट आपका फीचर बताएगा और यहाँ पर आपका स्पीडोमीटर बताएगा, यहाँ पर गियर पोजीशन इंडिकेटर बताएगा, यहाँ पर टोटल किलोमीटर बताएगा। इसके बाद बताएगा मोड्स। यहाँ पर आपको चार मोड्स मिल जाते हैं, road mode, sports mode, rain mode, off road mode. इसको आप हैंडल बार से सेट कर सकते हैं, वहाँ पर बटन दिया गया है और छोटा सा यहाँ पर डिस्प्ले भी दिया गया है। लेफ्ट साइड हैंडल बार में पास का स्विच मिल जाता है, यहाँ पर आपको बटन मिल जाते हैं मीटर कंसोल को सेट करने के लिए। क्लच को सेट करने के लिए यहाँ पर लीवर दिया गया है। सेम सेम इसी तरह से ब्रेक्स को सेट करने के लिए यहाँ पर भी लीवर दिया गया है। दोनों तरफ आपको लीवर मिल जाते हैं। इंडिकेटर का स्विच मिल जाता है, सबसे नीचे हॉर्न का स्विच मिल जाता है। नीचे आते हैं तो यहाँ पर फ्रंट का फुटरेस्ट मिल जाएगा।
सिक्स स्पीड गियर बॉक्स दिया गया है इस गाड़ी में, सिंगल स्टैंड मिल जाएगा। स्टैंड में आपका स्टैंड कटा फीचर दिया गया है, जब तक स्टैंड लगा रहेगा आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होने वाली है। इसके बाद थोड़ा सा आगे आते हैं तो यहाँ पर आपको लेग गार्ड मिल जाएगा और ये लिक्विड कूल्ड इंजन आता है तो यहाँ पर आपको अंदर रेडिएटर ग्रिल देखने को मिल जाएगी। बात करें सीट की तो स्प्लिट सीट मिलने वाली है। इसकी कुशनिंग ठीक ठाक है, दो लोग आराम से बैठ सकते हैं। थोड़ा सा नीचे आते हैं तो NS400Z का स्टिकर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। काफ़ी प्यारा लग रहा है रेड और ब्लैक कलर में। इसके बाद पिलियन की सेफ्टी के लिए ग्रैब रेल भी दिया गया है। एलईडी में आपको टेल लाइट मिल जाती है, इंडिकेटर भी आपको चारों एलईडी में मिलने वाले हैं। इसके बाद बात करते हैं इस गाड़ी के इंजन की, तो इस गाड़ी में तीन सौ तिहत्तर सीसी का single cylinder four stroke four valve liquid cooled engine मिल जाता है, जिसकी मैक्स पावर की बात की जाए तो 40 पीएस की पावर प्रोड्यूस करेगा और 35 एनएम का टॉर्क प्रोड्यूस करेगा ये इंजन। बात करें इस गाड़ी के फ्यूल टैंक की तो 12 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है, 35 की माइलेज मिल जाती है, ई ट्वेंटी फ्यूल सपोर्ट करता है। एक बार टैंक फुल कराने के बाद ये गाड़ी आपको 400 किलोमीटर ले जा सकती है। सबसे लास्ट में बात करें इस गाड़ी के प्राइस के विषय में तो इस गाड़ी का एक्स शोरूम प्राइस एक लाख पचासी हज़ार रुपये रखा गया है। ऑन रोड ये गाड़ी दो लाख बीस हज़ार रुपये के आसपास जाएगी। हालांकि ये प्राइस कुछ दिनों के बाद बढ़ जाएगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो, NS400Z आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।